अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers, DAV college gate के सामने, सिवान।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NEWS INDIA TAK पर। और इस समय हमारे साथ बीजेपी के Maz Arfi जी मौजूद हैं, जो कि बीजेपी के माइनॉरिटी के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, सीनेट मेंबर भी हैं और साथ ही साथ आपको बता दें कि इंदौर स्टेडियम के सेक्रेटरी भी हैं। आज ये हम लोग के साथ हमारे ऑफिस में मौजूद हैं और इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले कई सारी मुद्दों पर हम इनसे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहला सवाल हमारा ये होगा कि तेजस्वी यादव ने हाल ही में राघोपुर विधानसभा में पहुंचकर साफ तौर पे कहा था कि दो से तीन महीने तक रुक जाइए, दो से तीन महीने में एनडीए की सरकार गिरने वाली है। इस पर हम जानना चाहेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि NEWS INDIA के ऑफिस में मुझे आपने बुलाया और मैं आपके ऑफिस में आया, इसके लिए तहे दिल से NEWS INDIA चैनल का शुक्रिया। और जहाँ तक तेजस्वी जी की बात है तो तेजस्वी यादव जी अभी राजनीतिक में भले उनको खिलाड़ी लोग मान ले चाहे बहुत कुछ कर ले, लेकिन नीतीश जी के सामने वो बच्चे हैं। और ख्याली पुलाव और ख्याली ख्वाब जो होता है ना, मुंगेरी लाल के हसीन सपने जिसको बोलते हैं, तो मैं मुंगेरी लाल के हसीन सपने तो सब नेता बोलते हैं, लेकिन ख्याबी, ख्याल, ख्याली पुलाव जो है वो पका रहे हैं। तो
लेकिन Maz Arfi जी कहीं ना कुछ तो बात चली होगी, ऐसे तो नहीं कह रहे हैं।
देखिए, कहने की चीज़ है कि हम लोगों की पंद्रह साल, ये सोलहवां साल चल रहा है गठबंधन का, कोई नया दोस्ती तो है नहीं।
हर साल लोग कहते हैं कि सरकार
हाँ, नया, नया दोस्ती तो है नहीं। अब उनके साथ कुछ ऐसी स्थिति बनी थी, परिस्थिति भी बनी थी कि आर जे डी और जे डी यू की सरकार बनी थी, लेकिन सत्रह महीना की सरकार गिर गई और नीतीश जी फिर हमारे पास आ गए और हमारे साथ हमारे उस वक्त के उप मुख्यमंत्री माननीय उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी जी के साथ सरकार बनी और लगातार प्रयास बिहार तरक्की करता रहा। सड़कें का हाल आप देख रहे हैं, पुल पुलिया देख रहे हैं, बिजली चौबीस घंटे मिलती थी। तो इसलिए वो जनता नहीं चाहती है कि हम बिजली कटे, लोगों को छीनतई हो, अपहरण हो, मर्डर हो, हत्या हो, ये सब चीज़ हो, वो चीज़ में नहीं जाना चाहती है। वो चाहती है कि नीतीश जी यहाँ के हाकिम हैं और उन यहाँ के जनता के वो हाकिम हैं और जनता के सेवा के लिए हमेशा वो लगे हुए हैं और ये सरकार पूर्ण अपना दो हज़ार पच्चीस तक कार्य करेगी।
इस तरह से तेजस्वी यादव ने ये कहा कि दो से तीन महीने रुक जाइए, एनडीए की सरकार गिर जाएगी। और फिर अगले ही दिन आपने देखा होगा कि जो भी राजद के शीर्ष नेता हैं उनके साथ एक बैठक शुरू हो गई।
देखिए, उनको डर सता रहा था क्योंकि उन्होंने एक सबसे बड़ी गलती की है। मुझे तो इस मैटर पे नहीं बोलना चाहिए, लेकिन अगर मैं भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता हूँ और मेरे साथ अगर कोई परेशानी आती है और मेरी तबीयत ख़राब हो जाए या मेरा कुछ हो जाए, मैं हॉस्पिटल में रहूं, तो मेरे लिए मेरी पार्टी ज़रूर खड़ी रहती है। तो जब Shahabuddin साहब खड़े थे तो सत्रह परसेंट मुसलमान का वोट लेने के लिए Shahabuddin साहब की ज़रूरत महसूस हुई। और जब Shahabuddin साहब बीमार पड़े तो एक भी आरजेडी का कोई कार्यकर्ता उनका खैरियत पूछने नहीं गया। तो फिर उनको लगने लगा कि कहीं हो ना हो मुसलमान जो है सत्रह परसेंट इनसे दूर चले जाएंगे, क्योंकि मीडिया चैनल से मुझे मालूम हो रहा है, मैं देख रहा हूँ कि लगातार ओसामा से सभी दल के लोग मिल रहे हैं। मैं भी व्यक्तिगत मिलने गया था, तो मिलने जा रहे हैं कि इस ये डर सता रहा है कि कहीं सत्रह परसेंट मेरे हाथ से ना निकल जाए, तो चौदह पंद्रह परसेंट यादव जी लोग हैं, तो अब इनके हाथ से जब सत्रह निकल जाएगा तो वो क्या करेंगे। इसलिए और विधायक भी डर टूटने का डर है इनके, क्योंकि विधायक टूट कर करके हो सकता है कि कल जेडीयू बीजेपी के में चले जाएँ, तो ये इनको डर सता रहा है, जिसकी वजह से इन्होंने बैठक बुलाई। और इनको ये डर हमेशा ये है कि सत्रह परसेंट मुसलमान कहीं हमसे दूर ना चला जाए। और ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि सत्रह परसेंट मुसलमान अब लालू जी के पाले में, पहले तो हम लोग को हमेशा मुसलमानों ने वोट दिया है, ऐसा नहीं है बगैर वोट के जो हम लोग गठबंधन की सरकार बनाए हैं तो उसमें मुसलमान ने दो चार दस परसेंट वोट दिया है, नो डाउट। लेकिन जो अभी परिस्थिति बनी है इस पर उनको डर सता रहा है कि मुसलमान मेरे से कहीं दूर ना चला जाए।
Maz Arfi जी, राजनीतिक में काफ़ी लंबा सफ़र रहा है आपका भी, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे, जब इस तरह के मुद्दे की आप बात कर रहे हैं कि तेजस्वी को डर सता रहा है कि कहीं ओसामा राजद छोड़ के जदयू में नहीं चले जाए, तो ये भी हो सकता है कहीं एक शिगुफा छोड़े हैं कि इस तरह का बैठक करेंगे, ताम झाम करेंगे तो उनको लगेगा कि नहीं राजद की सरकार बन सकती है और इसे ओसामा को बहला फुसला कर रखेंगे।
देखिए, ये तो ओसामा साहब का अपना पर्सनल मैटर है, मैं किसी के निजी मामले में निजी मामले में नहीं बोल सकता हूँ वो कहाँ जाएंगे क्या करेंगे, लेकिन वो मतलब जी
नहीं नहीं, मैं तेजस्वी के बारे में बोला हूँ। इस तरह की बातें मार्केट में उठ रही हैं कि ओसामा शहाब जदयू में जा सकते हैं, तो कोई तेजस्वी ऐसा तो नहीं उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए एक मतलब उठा पटक की राजनीति कर रहे हैं कि ओसामा शहाब को लगे कि नहीं बहुत जल्द सरकार बनने वाला है, जदयू में जाना ठीक नहीं होगा।
नहीं, देखिए हमारा जहाँ तक ये है कि ठीक है, वो अपना उनका अपना चीज़ है कि अपने विधायक को रोकना चाहते हैं या मुस्लिमों को ही दिखाना चाहते हैं, जो चाहे ओसामा शहाब को दिखाना चाहते हैं कि कल सरकार बन जाएगी, आप विपक्ष में चले जाइएगा, ये चले जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर ओसामा शहाब जेडीयू में आते हैं तो उनका जेडीयू वाले जो हमने न्यूज़ में देखा है कि सब लोग कह रहे हैं कि स्वागत करेंगे और हमारे गठबंधन के साथ ही रहेंगे तो हम भी उनका स्वागत करेंगे। जाहिर सी बात है गठबंधन का धर्म निभाएंगे, जो हमारे बड़े माननीय हमारे प्रधानमंत्री जी, चाहे हमारे दोनों डिप्टी सीएम हैं, चाहे हमारे सुशील मोदी जी हैं, सब लोग धर्म निभाते हैं तो हम लोग निभाएंगे। जी
सिवान के मुद्दे पर आपसे एक बात करना चाहेंगे हम, क्योंकि सिवान में हमको याद है 2012 में जब इंदौर स्टेडियम, एकता इंदौर स्टेडियम जिसको Shahabuddin साहब ने निर्माण करवाया था, 2012 में उसको आलू की गोदाम बनाने की बात की गई थी, आलू प्याज की। तब एक नेता Maz Arfi, इकलौता ऐसा नेता था जो उतर के सामने आया था और आपने आत्मदाह तक की भी प्रयास की थी कि अगर वहाँ पर आलू की गोदाम बनती है तो मैं आत्मदाह कर लूँगा, और आपने उसकी लड़ाई भी लड़ी, आप सेक्रेटरी भी हैं, लेकिन आज तक बना क्यों नहीं, जबकि कई सारे स्टेडियम के निर्माण होने जा रहे हैं, गांव लेवल पे स्टेडियम के निर्माण होने जा, जा रहे हैं, तो इस इंदौर स्टेडियम आखिर क्यों 16 साल से आपकी सत्ता है?
देखिए, एक्चुअली क्या है कि मैं खिलाड़ी रहा हूँ और हम सभी खेलों का आदर करते हैं और खेल को प्रोत्साहन के लिए, जैसे Shahabuddin साहब मरहूम इस दुनिया में नहीं है, उन्होंने बहुत प्रयास किया, सिवान में राजेंद्र स्टेडियम बनाया, उसको कोई इग्नोर नहीं कर सकता है, चाहे सत्ता पक्ष के लोग हों या विपक्ष के लोग हों, जो अच्छा काम करता है उसको हमेशा दुनिया याद करती है। तो मरहूम ने इंडोर स्टेडियम बनाया, राजेंद्र स्टेडियम बनाया। जब मैं 2012 में इंडोर स्टेडियम के मुद्दे को लेकर के उस वक्त के तत्कालीन जिलाधिकारी लोकेश कुमार सिंह से जब मिलने गया तो मेरे साथ फरीद बाबू जो डीसीए के सिगरेट प्रेसिडेंट हुआ करते थे, वो उमा भैया और शमशीर भाई वगैरह हम लोग गए मिलने के लिए, जो अभी क्रिकेट एसोसिएशन के सिवान के सेक्रेटरी हैं। हम लोग गए डीएम साहब से मिलने, तो उन्होंने बोला कि नहीं, उसको हम लोग पैक्स का गोदाम बनाने जा रहे हैं, उसमें धान रखा जाएगा। तो मैंने उसी वक्त लोकेश कुमार जी से कहा कि ठीक है, आप आप जिलाधिकारी हैं, मैं खिलाड़ी हूँ, मैं जनता हूँ, मैं आपका खिलाफ आंदोलन को, मैंने आत्मदाह तक का घोषणा किया। उस वक्त स्वर्गीय राजदेव रंजन जी ने मेरा बहुत सहयोग किया। पूरा बिहार में नेशनल लेवल पे न्यूज़ में हिंदुस्तान चाहे सभी पेपरों ने मुझे बहुत राह दिया। कृष्ण मुरारी जी वगैरह भी हैं दैनिक भास्कर में, सब लोगों ने बहुत अच्छे से प्राथमिकता दी और देश लेवल पर इसको एक मौजू चला। और उसमें माननीय उस वक्त के मुख्यमंत्री, मुझे याद है 2012 में राजेंद्र स्टेडियम में आए और मेरा ये लिए और मुझे डीएम साहब ने बुला करके इंडोर स्टेडियम का चाबी दे दिया और उसमें राजू जी को हम लोगों ने इंडोर स्टेडियम का अध्यक्ष बनाया देख रेख करने के लिए, जो एडवोकेट हैं। तो हम लोगों ने वो खेल शुरू हो गया। खेल शुरू होने के बाद से बाद में फिर हम जब जब जो डीएम आए उन लोगों से हम मिलते रहे। हमारे साथ अभी जो बैडमिंटन एसोसिएशन के सेक्रेटरी हैं शिवेश सिन्हा जी, मेरे मित्र हैं, हम लोग लगातार इसका प्रयास करते रहे। लेकिन एक्चुअली हुआ क्या कि संजय कुमार सिंह ने मुझे बोला कि एक लाख रुपया आप जमा कर दीजिए, एक वुडन ग्राउंड बनवा देता हूँ। मैंने एक लाख रुपया जमा भी किया बैडमिंटन एसोसिएशन के हिस्से, लेकिन वो पैसा बाद में रिटर्न हो गया, मैं अपने निजी इस पैसा जमा किया। लेकिन एक्चुअली क्या है कि मैं हमेशा आंदोलन उसका करता रहा। बाद में जब उसकी ए, मुझे लगा कि कहीं राजनीतिक दृश्य की वजह से Shahabuddin साहब ने बनाया है, जिस वजह से हो सकता है कि लोग अधिकारी उनको दृश्य की भावना से नहीं बनाते हों, लेकिन बाद में मुझे जब सच्चाई मालूम चली तो उसमें यह मालूम चला कि कोई साई बिरादरी की कुछ ज़मीनें हैं जिसको ट्रांसफ़र बिहार सरकार के नाम से नहीं हुआ है और उसमें कुछ कुटियाँ रह गई हैं जो ज़मीनी प्रॉब्लम था, जिसके मद्देनज़र मैंने जो पिछली हमारी जो सरकार थी उसमें प्रमोद कुमार जी मंत्री थे, उनसे मैं मिला, वो बेचारे आए भी। उसके पहले और भी मंत्री को मैंने इंडोर स्टेडियम में भ्रमण कराया, सब लोगों ने आके भ्रमण किया, सबने आश्वासन दिया, लेकिन इंडोर स्टेडियम की सच्चाई नहीं मालूम चल रही थी। लेकिन अब सच्चाई मालूम चली कि उसमें ज़मीनी मामला कुछ है जिस वजह से वो नहीं बन पाया। लेकिन अभी हमारी सरकार ने सिवान के खिलाड़ियों को राहत देते हुए एक indoor stadium Amlori Sarsar high school plus two में बनाने जा रही है। एक आपको सहुली में फुटबॉल ग्राउंड बनने जा रहा है जहां लड़कियां वगैरह सब खेलती हैं, और एक इंडो जेड इस्लामिया कॉलेज में ये आपको हॉकी का ग्राउंड बन रहा है। लेकिन फिर भी हमारी जो मांगे हैं राजेंद्र स्टेडियम और इंडोर स्टेडियम, जिसके लिए हमारे शमशीर भाई, उमा भैया, शिवेश सिन्हा जी, सब रियाज हैदर साहब, सब लोगों ने हम लोग जिस तरह सभी खिलाड़ी जितने पप्पू एकेडमी हैं, कैफ क्रिकेट एकेडमी है, सबके खिलाड़ी हमारा प्रोत्साहन देते हैं और उसकी आवाज़ को मैं उठाता हूं। और मैं जब तक जीवित रहूँगा सिवान में खेल और खिलाड़ी के लिए हमेशा आवाज़ बन के रहूँगा। भले मुझे पद पे रहे ना रहे उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन मैं इंडोर स्टेडियम, राजेंद्र स्टेडियम के लिए हमेशा एक खिलाड़ी के नाते आंदोलन करता रहूँगा। और सिवान की तरक्की जहाँ तक हो मैं आगे मांग भी करूँगा। आप ही के चैनल पर मैंने कहा था और बिहारी चौधरी जी से भी मैंने रिक्वेस्ट किया था कि आप यहाँ के अभी विधायक हैं, आप कुछ प्रपोजल रखिए कि आप ये पार्क वगैरह बन जाए। जैसे बलहट्टा को हम लोगों ने सोचा था कि पार्क बनेगा, लेकिन उसमें स्विमिंग पूल वगैरह बनने जा रहा है, तो अच्छी बात है, अच्छा चीज़ है, सिवान में अच्छा चीज़ होना चाहिए, यही बात है। और इन, इन इंशाअल्लाह ताला इंडोर स्टेडियम पर भी अगर कुछ बात बनती है तो बनेगा, नहीं तो अब सरकार की।
अभी जी एक चीज़ जानना चाहेंगे, आंदोलन आपने नौ साल पहले किया था, नौ साल हो गया, अभी आप बता रहे हैं कि कुछ ज़मीनी विवाद के कारण काम नहीं, तो क्या उसको सुलझाया नहीं जा सकता है?
देखिए, ये तो मान लीजिए कि सरकार का बात है ना, सरकार मान लीजिए कि जिला अधिकारी, सरकार तो मान लीजिए कि अब हम यहाँ के जो सांसद हैं मैं उससे बात करूँगा, चाहे खेल मंत्री हैं उनसे बात करेंगे, डीएम से लगातार तो मैं बात करता ही रह रहा हूँ।
सरकार में तो आप ही लोग ना हैं।
लेकिन एक्चुअली क्या है कि अभी इधर बन रहा है तो बन रहा है तो खिलाड़ी लोगों को प्रैक्टिस, क्योंकि हमारे सिवान के एक लड़की है जो स्टेट खेल रही है, दो लड़का है जो स्टेट खेल रहा था। आप शिवेश सिन्हा जी से पहले मैं बैडमिंटन एसोसिएशन का सिवान का सेक्रेटरी था, लेकिन शिवेश सिन्हा जी अभी सेक्रेटरी हैं, मैं उनसे मिलूँगा, औपचारिक उनसे मिल करके इस बात को रखूँगा और रख कर करके और इस पर और हम ये करेंगे इंडोर स्टेडियम का और राजेंद्र स्टेडियम के लिए हमेशा हम फिर भी आवाज़ उठाते रहेंगे, ऐसा नहीं कि मैं छोड़ दूँगा।
आखिरी सवाल आपसे हम जानना चाहेंगे, सिसवन ढाला बहुत ही मतलब समझ लीजिए कि जब आप जाइए तो घंटों वहाँ पे लोगों को जाम का जाम में फंसना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है। सिसवन ढाला का मुद्दा अभी जब हाल ही में विधायक बन के अवध भाई चौधरी आए थे, तब उन्होंने कहा था कि मैंने आवाज़ उठाया और इसको पास कर दिया गया, अब बन जाएगा। हालांकि उस पर आपके जो सांसद है, पूर्व सांसद ओम प्रकाश यादव जी ने साफ तौर पे कहा था कि वो क्रेडिट लेना चाहते हैं, और उसके बाद आपने हमारे चैनल के माध्यम से भी बताया था कि अवध भाई चौधरी क्रेडिट लेना चाहते हैं, लेकिन निर्माण तो आज तक कार्य शुरू नहीं हुआ। क्रेडिट ही लीजिए, आप ले लीजिए, अवध भाई चौधरी ले ले, कोई ले ले, लेकिन जनता को तो फायदा मिलना चाहिए।
देखिए, अब मैं बता देता हूँ उसकी हकीकत कि ओम प्रकाश यादव ने ए, ए, उस ओवर ब्रिज का वो बात रखी, उसको सरकार ने पास भी कर दिया है। अब मान लीजिए कि हमारे प्रेजेंट अवध बिहारी चौधरी जी विधायक हैं, तो मान लीजिए विधायक के नाते उनका वो तो जीर्णोद्धार करेंगे ही, उसका उद्घाटन वगैरह करेंगे ही।
लेकिन ओम प्रकाश जी ने उसका शिलान्यास रखा था। कुछ उसमें टेक्निकल थोड़ी सी प्रॉब्लम है, जो साइड वाला ज़मीन उमीन का थोड़ा मामला है, वो सब कुछ अधिग्रहण हो चुका है। हो सकता है कि बरसात के बाद, जैसे ही बरसात ख़त्म होगा इंशाअल्लाह ताला उसका उसमें काम लग जाएगा, क्योंकि उसमें परेशानी हम लोगों को भी होती है। मेरा भी गाँव उसी रास्ते में है, उसी गाँव में, उसी रास्ते में मे- मेरा गाँव है, तो जाने में घंटों इंतज़ार होता है। और ओम प्रकाश जी ने नो डाउट देखिए सिवान के लिए जो सांसद थे जब, तो उन्होंने पासपोर्ट ऑफिस खुलवाया। हाँ, सिवान के आपको भी पता है कि सिवान के लाखों नौजवान युवा गल्फ़ कंट्री में रहते हैं, उनको पटना पटना सबसे ज़्यादा ठगी का शिकार होते थे। पासपोर्ट ऑफिस में लोग पासपोर्ट बनाने के नाम पर उनसे ठगी का हमेशा शिकार करते थे। उस परेशानी को रखते हुए स्वर्गीय सुषमा स्वराज जी से उन्होंने उस वक्त विदेश मंत्री थी, उनसे कह कर करके सिवान में पासपोर्ट ऑफिस खुलवाया। और देखिए जो काम करता है उसका इज्जत करना चाहिए, चाहे मरहूम सैयद Shahabuddin साहब हों तो, चाहे ओम प्रकाश यादव जी हों, चाहे अजय सिंह या कविता सिंह अगर काम करती हैं तो उनकी भी इज्जत होगी, ठीक है। जो कार्य करेगा उसकी इज्जत होगी और आवाम इज्जत करेगी। हम पॉलिटिशियन अगर किसी की तारीफ़ करते हैं तो वो अपने चपलूसी के लिए करते हैं, मैं आपके मीडिया चैनल पर साफ बोल रहा हूँ। लेकिन अगर कोई जनता अगर आपको सराहे, जनता आपको याद करे, तब आप नेता हैं और तब आप जनता के लिए जिए। आपको जनता वोट देती है तो आप जनता के लिए जिए। जैसे मरहूम Shahabuddin साहब ने, आज वो दुनिया में नहीं है, लेकिन उन्होंने indoor stadium, Rajendra stadium, DAV college, Ayurvedic college और ना जाने बहुत सारे काम किए हैं जो हमको जानकारी नहीं है, बहुत सारे काम किए हैं। उसी तरह ओम प्रकाश यादव जी ने सिवान में पासपोर्ट ऑफिस हो, चाहे ब्रिज का मामला हो, चाहे सड़कें हों, चाहे बिजली का ट्रांसफ़र का हो, या लोगों को हार्ट का ऑपरेशन का दिल्ली में होता हो, उन्होंने ना हिंदू देखा ना मुसलमान देखा, ओम प्रकाश यादव जी ने सबका साथ दिया। तो उसी तरह सभी को सभी धर्मों से अलग हट कर करके अब कभी हमारी भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास चाहती है, वो नहीं चाहती है, ठीक है कुछ बातें ऐसी हो जाती हैं जिससे कि हम लोगों के बीच नफरत हो जाती है, मैं इस बात से नहीं कर सकता हूँ। जैसे राम जन्मभूमि को हमेशा कांग्रेस ने मुद्दा उठाया, लेकिन आज वो मुद्दा ख़त्म हो गया। आज मुसलमान भी तहे दिल से अयोध्या के मंदिर को स्वीकार कर लिए, ठीक है, क्योंकि हो सकता है बाबर ने गलती किया हो, वो तो इतिहास चीज़ है, लेकिन आज मुसलमान तरक्की चाहता है, वो हिंदू मुसलमान में उलझ के नहीं रहना चाहता है, उसको तरक्की चाहिए। उसके लड़के I S I P S बने। आपको पता है कि एजुकेशन हुआ तो मेरी बहन बिहार में पहली एस डी एम महिला एस डी एम है। अभी इस बार का रिजल्ट आया है, पहली रजिया सुल्ताना मुस्लिम डी एस पी बनी है। तो कहीं ना कहीं शिक्षा जगी है ना। जो औरतें घर में काम करती थी मुस्लिम महिलाएं या मुस्लिम पुरुष जो अरब जाते थे, आज हमारे सिवान के इस बार दरोगा में कम से कम बीस पच्चीस लड़के दरोगा हो गए हैं। तो कहने का चीज़ है कि जब एजुकेशन होगा तो जाहिर सी बात है कि जब शिक्षा आपके अंदर आएगी तो हम भी चाहेंगे ना, तो वहाँ तो ड्रेस नहीं हो रही है, वहाँ तो हमारी सरकार है, हमें तो नहीं करेगी नहीं मुसलमान है इसको मत टॉप करो, इसको हटा दो, इसको एस डी एम मत बनने दो, डी एम मत बनने दो। तो आप खुद ही को कर इतना बुलंद कि खुदा भी बंदे से पूछे कि बता तेरी रज़ा क्या है। तो अपने अंदर टैलेंट पैदा करिए, कोई भी हो। और मैं तहे दिल से फिर भी आपके चैनल से कहूँगा कि ओसामा के फ्यूचर के लिए मैं ये कहूँगा कि आएँ और सिवान की आ, मतलब रहबरी करें। हम लोग हम लोग
रफ़ी जी, एक बात आपसे जानना चाहेंगे, खेल से आप जुड़े हुए हैं, सिवान के पूर्व सांसद मरहूम मोहम्मद Shahabuddin भी खेल से उनको बहुत लगाव था, इतना बड़ा स्टेडियम का निर्माण उन्होंने करवाया, क्या वजह है कि आज तक जो उनके बाद सांसद जीते पेंट तक नहीं करवा पाए उसका?
देखिए, अब तो यहाँ के जो प्रेजेंट सांसद हैं वो, वो जाने, लेकिन हमारे जो पूर्व सांसद ओम प्रकाश यादव जी थे, हमने इंडोर स्टेडियम में day night cricket sorry Rajendra stadium में डे नाइट सिवान के इतिहास में, बिहार के इतिहास में पहला प्रमोद महाजन स्वर्गीय क्रिकेट टूर्नामेंट मैंने लगातार तीन बार कराया। मैंने डे नाइट फुटबॉल टूर्नामेंट कराया, मैंने बैडमिंटन का टूर्नामेंट कराया। मैं हमेशा जिस तरह Shahabuddin साहब हर खेल को ज़िंदा रखते थे, उस तरह मैंने भी एक जन, मैं कोई जनप्रतिनिधि नहीं हूँ, मैं एक समाज सेवा कर लीजिए या भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता कर लीजिए, लेकिन मैंने सिवान के खेल और खिलाड़ियों के लिए हमेशा जितनी कुर्बानियां देनी हुई मैंने दिया है और आगे भी देते रहेंगे। और जब भगवान करे कि जो अभी प्रेजेंट सांसद हैं उनको भी ये जगह कि वो सिवान में आएँ और सिवान की जनता के लिए काम करें। शहर में काम करेंगे तो पूरा बिहार देखेगा। आप स्टेडियम के लिए करें, हम उनके साथ हैं। हमारे माननीय गठबंधन में हैं और हमारी माननीय सांसद हैं कविता जी, मैं उनसे आग्रह करूंगा कि राजेंद्र स्टेडियम के उसके डेंटिंग पेंटिंग के लिए ज़िला अधिकारी महोदय से मिले, हम भी मिलते हैं और मिल करके हम लोग सहयोग करके सिवान की तरक्की करें। भगवान जनता ने उनको चुना है, पाँच साल के लिए चुना है, तो सिवान की तरक्की करें। होने हो सकता है कि आए, आने वाले दिन में फिर वो सांसद रहें, जो कार्य करेगा वो राज भोगेगा।
चलिए, तो ये थे Maz Arfi जी जो कि बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष अल्पसंख्यक के, और इन्होंने बड़े ही बेबाकी से कहा कि ख्याली पुलाव जो होता है वो बनाना छोड़ दे तेजस्वी यादव। तेजस्वी यादव कहीं से भी सरकार गिरा नहीं पाएंगे। सरकार जो चल रही है पिछले 16 साल से लगातार ऐसे ही चलेगी। इन्होंने साफ तौर पर सिवान की राजनीति में ओसामा साहब को भी शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं कि वो भविष्य में अच्छी राजनीति करें। बने रहिए NEWS INDIA TAK के साथ।
घर, ऑफिस, स्कूल, हॉस्पिटल की कंप्लीट सिक्योरिटी और प्रोटेक्शन के लिए लगवाएं शहान विजन सॉल्यूशंस के सीसीटीवी कैमरास, वो भी कम दाम में। आज ही कांटेक्ट करें सात आठ पाँच सात नौ तीन चार चार एक शून्य।